नमस्कार दोस्तों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शुभी उमीद करती हैं कि बगवान शुरी ग्रेंच जुक्या शुर्बाश्य आप शुभी बहुत एच्छे होंगे अपने घर में मंगल मैश्तिती में होंगे जिहां दोस्तों दोस्तो आप शुभी को बता दी कि अब आपका एक और नया श्मय आ चुका है अब आप शुभी के लिए जुनकाल में बहुत ये अच्छे खुश खबरी भगवान ग्रेंच के अशिरबाश्य आपको प्राप्त होने वाले हैं जिया दोसों आपको बता दी कि आज शाम के पांच बज चीज देने वाले हैं जिने पाकर आप खुशी से बिल्कुल ही गदगद हो जाएंगे जिया दोसों बशरती अब आपकी जरुत होती है कि शबी चीजों को बिल्कुल ही प्रेम भावशे लेने का जिया दोसों कि दोसों बहुत शारी से जातक होते हैं कि चीजों को शुनते ही कुछी से उचलने पड़ते हैं और धिंडोरा पीटने लगते हैं लेकिन दोस्तों आपको ये भूल यश्मी बिल्कुल भी नहीं करना है जिया दोस्तों सबसे पले आपको जानना है कि कैसे यह चीज आपको प्राप्त हो शकती है इनके लिए आपको कौन सी बातों का ध्या इमित बताए हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा तभी दोस्तों आप इने जान पाएंगे और तभी ये पांच शुब समचार आपके हाथों में होंगी जिहां दोस्तों आप शुबी को बता दियें कि अब आपके जुनकाल में ये चमतकार होने और दोस्तों आप शुबी को बता दिये आज शाम पांच बजे के बाशी भगवान श्रीक गिनेशी आपके जिवनकाल में आने वाले हैं, दस तक देने वाले हैं, जिया दोस्तों, आप शिवी को बता दें, कि इन बातों को आप बिल्कुल भी मजाग मत समझेगा, कि दोस्तों भगवान चाहे तो ग्या नहीं कर शकत ही, यह उनकी माया है, जिया दोस्तों, बश हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है, जिया दोस्तों, और जब भगवान का शमे आता है, तो दोस्तों, वह किशी न किशी रूप में हमें उनका परिणाम देही देता है, जिया दोस्तों, और वह शमे अब आच चुका है, ज जिहां दोस्तों आपको बता दें कि कल से आपके जुनकाल की शारी शमश्याओं का अंतो हो जाएगा और जुनकाल में शुबी परकार की शुक्ष मदाएं आपको मिलना शुरू हो जाएंगे जिहां दोस्तों आप शुबी को बता दें कि अब आपके जिन्दगी में कुछिय की बारिश होने वाली है क्यों दोस्तों आपको बता दें कि इंसान सची शर्दाशी भगवान पर बिश्वास करता है तो दोस्तों भगवान भी उन शबी बिश्वास करने वालों का दिल नहीं तोड़ता जिहां दोस्तों चाहे जेसा भी हो भगवान अपने भक्तों की मदद किसी ने किशी रूप में जरूर ही करते ही जिया दोस्तों और ये बात हमने आपको पिछले भी कई वीडियो में बताए है लेकिन दोस्तों आप शुब को बता दें कि सच्ची शर्दा होना शब्षे बेड़ी चीज है जिसे हम पत्थर में भी भगवान को प्राप्त कर सकते ही जिया दोस्तों तो दोस्तों अगर आपके अंदर भी शुच्चे भक्ती सच्चे विश्वास है तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंड बॉक्स में शच्चे मन से जैश्री गनेश जी जरूर लिखिएगा दोस्तों भगवान श्री गनेश जी का अश्य मसरबाद आप शिभी को अवश्य प्राप्त होगा लेकिन दोस्तों आप शिभी को बता दे कि ये अश्य में बगवान शरी गिनेश जी जो चीज आपको देने वाले ही उन्हें आपको शम्हाल कर रखने होंगे और दोस्तों ये बात आपको बिल्कुल ही अपने ही अंदर रखना है ये बात कहीं पर भी आपको नहीं धिन्डोरा पिटना है कि दोस्टों जहां भी आप इन बातों को निदोरा पिटते हैं तो दोस्टों वहीं शे आपकी जुनकाल की बुरे दोर की शुरुआत होती है आपके दुश्मन आप शी इर्षा लुवेक्ती आपके सर्चाई जानकर वे पहले ही आपसे इर्षा करने लगते हैं और आपकी कारियों में बिगनबदाएं किशपर कर आई उनके लिए तैयारिया करने लगते हैं तो दोस्तों ये बात बिल्कुल ही आप अपने ही मन के अंदर अपने दिल के अंदर छुपा कर रखें पर दोस्तों वीडियो को शुरूश लेकर अंतर तक ध्याश देखें ये आपके जिम्यदारी होगी तो ये दोस्तों बात करते ही कि भगवान श्री ग्रेश जी कैसितपाश शी आज शाम पांच बज़े के बाद आपके जुनकाल में वो पांच बड़ी शुव समचार कौन-कौन शी है दोस्तों ये शुमे अपनी वैसम दिंचर्याश ये कुछ शुमे अपने परिवार और शमद्यों के लिए आवश निकाले इसी दोस्तों आप तरामुक्त और उर्जावान भी महशुर करेंगे अपनी परिवा के दम पर आप अपनी अलग पैशान बनाने में भी शुमे कामियाब रहेंगे और शुम्रान तोसे शुमे अगर आपकी शाधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किशी भी विपरित पच्तुती में भावनों के आवश में ना आए कोई लक्ष आपकी आँकों से ओजल हो सकती है परते कारी को ठंडे दिमाग से सोच विज़ार करके ही करें साथी बचों की शुमस्याओं के श्मधान में अपना अवश्य सयोग दें यह आपके लिए आवश्यों होंगे और श्कुप्रान दोसरी यह आपके लिए समय होंग दूर करना आपके लिए श्मय शंबाव हो सकता है दोस्तों आपको बता दें कि जिवन सेली में बदलाव लाने के लिए आपके प्रतनी श्मय जारी रहेंगे फिर वी वक्त का लिहाज याद रखना भी आपके लिए श्मय अत्यांत्य आवश्यक होंगे और श्कुप्रान के दिखता भी रहेंगी प्रतु ये खर्चे कुछ बहतर और भई श्मंदी सुवी जनाओं के लिए होंगे इसलिए घवराये नहीं और इसके साथी दोस्तों कभी-कभी आपका शंकलानों श्रवाव बंते कारियों में जुकावर डाल सकता है इसलिए दोस्तों ये जो समय ह होंगे आपको बता दें कि दोस्तों खुद को आर्थिक शौबरूप से शवल बनाने के आपकी कोशी से समय सफल हो रही है लेकिन दोस्तों केवल पेशों की तरफ ही ध्यान देने की वज़शी व्यक्तिकत बातों को नदर अंदाज करना आपके रिएश में भईश में तकल किसे समाजिक समस्ता में आपके अच्छे स्यों की वज़शे आपका यश में मान शमान भी बढ़ने वाले हैं आप अपनी दिंचरिया से हटकर कुछ नए किरिये कलापों और ज्यान वर्तक बातों को शिकने में भी अपना शमय वधित करेंगे आपके व्यक्तिकत में यश म मिलने शी मन में कुछ जो है वेराग्य जिसी इस्तिती भी उत्तपन हो शकती है अश्के साथी दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होगी दोस्तों आपको बता दे कि बंते हुए काम अचानक बिगड़ने के वज़शे आपको मानसिक तकलीप का शामना भी करना होगा फि इसके साथी दोस्तों आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों यह शमय कापी शमय बाद घर में मेहमानों के अगमन शे खुश्चनमा बातार मी रहेगा तथा एक दूसरे के मेल मिला बहत्रियन दिंजर्या शे रहात आपको देने वाले हैं वाश्के प्राहत दो लोगों से कुछ दूरी बनाकर रखने आपके लिए उचित रहेंगे कुछ लोग आपके छवी को खराब करने का यह प्रयाश भी करेंगे अपना वायवार श्यमित रखें क्रोथ और आवेश में इस्तितियां ज्यादा बिगड़ सकती है तो इन पर आपको जो है रोक लग प्राप्त होती है इसे लोगों से कुछ दिनों के लिए दूरियां बनाकर रखें यह आपके लिए बैतर होंगे आपको मिल रहें जो है अप्यस की वज़र से लोगों दोवरा हो रही आलुशना भी आपकी बढ़ सकती है और इसकी प्राहन दोस्तों यह में अगर आपकी के जुकरी यह तता वायुषाय में ध्यान रखें कि किसी परकार की वैस्ता में कोई दिकत भी आशकती है इसका आजिश में आपको ध्यान रखने की आवशकता होंगी इसके साथी दोस्तों वायुषाय की बाधाएं काफी हद तक आपकी दूर भी होंगी प्रंतु आर्थिक किसी मद रहने के वज़िशे आत्मिश्वास भी आपका थोड़ा साथ डगमगा शकता है लेकिन यह में आपको धहरे के अदामन थामते हुआ आगे बढ़ना है आगे आपका शपलता इंतजार कर रहा है दोस्तों बसरते आपको ध्यान रखते हुए आपको उचित परिश् समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि शरकारी शुवाद व्यक्तियों को अपनी मन पसंद और थर्टी मिलने से सुप सुचना आपको प्राप्त होगी जिसमें प्रमोशन की भी उम्मिद है वाईशाय में यह समय है आपके अतरिक्त आय की भी सुब इस्ततियां बर रही है और इसके चाहते दोस्तों यह में आपके वाईशाय के लिए जो समय होगे आपके केरेट के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि नोकुरी और बिजन श्मी का महाल जो है अपने अनुकुल बनाने में आप शक्चम रहेंगे शोंपी हुई जमेदारियों का भी निर्वाहन आप यह में बहुती बखुबी तरीकेशे करने में काम्याब रहेंगे दोस्तों आपको बता दें कि जो समय है आपके लिए हो शकता है कि गोई दिकत आने पर आप अपने वश्रूलों और फिर स्रिधानतों से कुछ समझोता भी कर सकते हैं और अगर आपकी लव लाइप के लिए समय होंगी आपके यह जियू समय के दोस्तों आपको बता दें कि घरी सासी के शाल किसी प्रीवरिक शमाझा का जो ऑप समस्य प्रन्तु आप जो अपने सूजवी दोवरा उसका अशर पारिवरिक शुक्सान्ती पर नहीं पढ़ने देंगे और इसके साथ दोस्ते यह में आपके लिए जोन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि अफ्यर्ष के मामलों में आपको इसमें सावधान रहने की आउ सकता होंगी घर का महल भी शांती पूर्ण और खुश्णमा बना रहेगा प्रन्तु जो इन साथी के शाथ किसी मुद्दे को लेकर हलकी फुलकी नौक जोंग हो सकती है तो दोस्तों यह में आपको इन सभी चीज़ों को लेकर श्रावतान रहने की आवश्रक्ता होंगी शा जान दोसे यह में आपके स्वास के लिए दोस्तों आपको बता दें कि शिर में भारीपन तथा मनोगल में कमी मैसूर करेंगे आत्मसक्ति बढ़ाने के लिए आपको यह में ध्यान और मेटेशन का शाहरा लेना चाहिए